Hello everyone, good morning, welcome back to my another vlog. नमस्ते, स्वागत है आप सभी को आज के डेली रूटीन व्लॉग में और मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस अभी हम mandir जाने के लिए निकल चुके हैं और आप सबको पता है जे sawan ka somvar, तो सोचा पूजा करके आ जाते हैं और उस दिन गई थी, तो आज तीसरा somvar है लेकिन मेरे लिए तो दूसरा ही है। सो चलिए अभी पूजा करके आते हैं और यहाँ पे मैं वेट कर रही हूँ चाची का। चाची अभी निकले नहीं है और भाभी लोग भी जाएंगे लेकिन उन लोग का थोड़ा सा लेट है क्योंकि बच्चे को स्कूल भेजना है। स्कूल स्टार्ट हो गया है एक तारीख से ही, एक अगस्त से, तो अभी स्कूल भेजेंगे उसके बाद ही फिर mandir आएंगे। तो सोचा हम जाके आ जाते क्योंकि हम तैयारी है तो कितना देर रुके, इसीलिए चाची मैं मम्मी और भाई निकल चुके हैं और अभी चाची के बस वेट कर रहे। तो चलिए दिखाती हूँ, देखते रहेगा एंड तक आज का व्लॉग गाइस। तो फिर हम लोगों ने वेट किया पाँच मिनट तक भा-, अ, चाची का, क्योंकि चाची जो रेडी थे लेकिन फिर चाचा का जो लड़का है मतलब भाई है वो नहीं निकल रहा था, मतलब वो जाने के लिए सोचा ही नहीं था। बाद में फिर हम लोग सब निकल चुके ना, तो फिर इसने बोला कि रुको रुको मैं नहा के आता हूँ, मैं भी चलूँगा। तो फिर हम लोग वेट करते करते थोड़ा सा लेट ही हो चुका है और बस अभी हम चल दिए हैं पांच लोग। और आज भाभी लोग नहीं है ना तो थोड़ा सा <laughs> अच्छा भी नहीं लग रहा था क्योंकि उन, उन लोगों के साथ बातें करते करते बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब ऐसे कहीं जाने के लिए। तो बस हम लोग mandir पहुंच चुके हैं और अभी यहाँ पे जो भी हम लोगों ने पानी वगैरह लेके आए थे, जल वगैरह, वो रखकर सबसे पहले पैर वगैरह धोना पड़ता है। तो फिर हम लोगों ने पाँव धो लिया। उसके बाद अभी हम चले mandir की ओर। तो मैं भूल गई थी, मैंने सर में कुछ लिया ही नहीं था, बाद में मुझे, अ, मतलब याद आया कि हो सर में भी लेना पड़ेगा। तो बस यहाँ पे हम लोग अभी पूजा कर रहे थे और घर सामने की दीदी आई थी पूजा करने के लिए, वो भी पूजा करे। तो आज हम लोग का कुछ ऐसे तामझाम वाला पूजा तो नहीं है क्योंकि हम लोगों ने, अ, दिया वगैरह कुछ भी लेके नहीं गए थे, बस, अ, फूल और, उम, अगरबत्ती, उसके बाद बस जल लेके गए थे, तो उसी से हम लोगों ने पूजा किया। उसके बाद फिर अंदर पूजा करने के बाद अभी हम लोग का बाहर भी शिवलिंग है, उसके बाद तुलसी का पौधा है और तुलसी का भी जल, अ, पीना पड़ता है, मतलब जल चढ़ाना पड़ता है। तो घर में मैंने जल नहीं चढ़ाया था क्योंकि अभी, उम, अ, mandir में भी और घर में भी दो दो जगह क्यों चढ़ाना, मैंने सोचा mandir में जाके चढ़ा लेती हूँ, जहाँ भी चढ़ाओ भगवान तो एक ही है ना, इसीलिए। तो बस यहाँ पे हम लोग बारी बारी एक, अ, एक एक करके यहाँ पे जल चढ़ा रहे, उसके बाद बेलपत्ता फूल वगैरह चढ़ा रहे। तो जो हम लोग का पूजा वगैरह है वो सब कुछ हो चुका है और आज बहुत शांत तरीके से हम लोगों ने पूजा किया, बहुत ही अच्छा लगा। और घर जाते टाइम आज भी फिर से थोड़ा-थोड़ा बारिश हो रहा है तो हम लोग जल्दी-जल्दी जा रहे हैं।
हम लोगों ने पूजा कर लिया है और अभी हम लोग वापस घर जा रहे हैं। और देखिए अभी थोड़ा थोड़ा बारिश हो रहा है, मतलब जब हम उस दिन आए थे तभी भी हम घर भीग भीग के गए थे। मतलब इस sawan में सम-, somvar का दिन बारिश होना ही है, ये शायद शिव जी का ही आशीर्वाद होगा। तो बस अभी हम वापस जा रहे, पूजा कर लिया, इतनी शांत तरीके से पूजा किया, बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि लोग नहीं थे। जब mandir जाओ ना तो शांत तरीके से अपने हिसाब से जब पूजा करने के लिए मिलता है ना तब बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगा। और अभी नेक्स्ट somvar जाते हैं, तो चलिए अभी हम घर जाते हैं। उसके बाद फिर घर का जो डेली रूटीन वगैरह है वो तो आप सबको दिखाना ही है, तो लास्ट तक मेरा व्लॉग एंड तक ज़रूर देखना गाइस।
तो यहाँ पे फिर आज सज दस के मंदिर आए हैं तो थोड़ा सा रील्स वगैरह भी बना लेते हैं ना तो फिर मम्मी, मम्मियों के लिए एक रील्स मैंने बना दिया है तो फिर सोचा मैं भी थोड़ा सा खुद का भी रील्स बना लूँ और देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। तो <laughs> फिर आ, बस अभी घर पहुँचने ही वाले हैं, ज़्यादा दूर तो है नहीं तो फिर हम लोग घर सीधा पहुँच मतलब गए, जाके सीधा चेंज किया, चेंज करने के बाद अभी कुछ पीते, क्योंकि मतलब सुबह से कुछ पिया ही नहीं था, पानी भी नहीं पिया था, अभी मुझे बहुत चाय पीने का मन करा था तो फिर मम्मी ने ब्लैक टी बना लिया है, अभी बैठ के अच्छे से चाय पियेंगे। बाहर इतना अच्छा अच्छा हवा चल रहा था। उसके बाद फिर मैंने चाय वगैरह पिया और रोज़ का काम तो है ही झाड़ू पोछा। फिर घर में, घर का ना सुबह मैंने झाड़ू पोछा नहीं किया था क्योंकि मंदिर जाने में लेट हो जाएगा, ऐसे उठने में लेट हो चुका था मुझे तो फिर मंदिर अगर दस ग्यारह बजे जाएँगे तो अच्छा नहीं लगेगा, धूप इतने ऊपर चढ़ चुका होगा तो मतलब जाने का मन नहीं करता है। तो बस मैंने यहाँ पे झाड़ू लगा लिया है, उसके बाद फिर यहाँ पे हम ब्रेकफास्ट करें। तो ये ब्रेकफास्ट हम साउथ की तरफ़ से मतलब साउथ की तरफ़ ज़्यादा ही खाते हैं शायद, ये चिवड़ा और जो केला है वो एक साथ मिक्स करके और मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। मैं साउथ की तरफ़ ज़्यादा खाते मैं इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि एक कमेंट में मुझे आया था कि आ, मतलब साउथ का ये डिश है बोल के मुझे पता नहीं अगर है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। साउथ बोला था या उड़ीसा बोला था मुझे पता नहीं उधर का तरफ़ ही है अभी। तो बस मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं यही खा रही हूँ आज। हम लोग सारे यही खा रहे उसके बाद फिर यहाँ पे मम्मी काटने लगे हैं बैम्बू शूट जो हम लोग संडे मार्केट से लेके आए थे। और अभी मैं आप सबको दिखाती हूँ, ये बैम्बू शूट आप कितना बड़ा देख रहे हो ना अभी। अभी आप सब देखना, ये इसके छिलका निकालते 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 ये कितना हो जाएगा। जो खाने लायक होता है ना वो बहुत कम होता है और जो फेंकने लायक होता है वो ज़्यादा होता है। मतलब क्या ही बताऊँ। तो यहाँ पे मम्मी साफ़ करने लग गए हैं, इसका अभी हम अचार डालेंगे, लेकिन धूप तो है नहीं तो मम्मी ने सोचा कि अभी कितने दिन धूप नहीं लगेगा, पता नहीं बारिश हो रही है तो ये फिर बिगड़ जाएगा और इसीलिए मम्मी ने बोला कि ये साफ़ करके मैं डब्बे में भर कर रख देती हूँ छोटे छोटे पीस करके। तो इसीलिए मम्मी यहाँ पे छील रहे तो छीलने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, खुजली भी होती है पता है इस चीज़ से। तो इसीलिए तो बस मम्मी यहाँ पे साफ़ कर रहे थे और अभी मैं आप सबको दिखाती हूँ कि इसका जो पार्ट है, जो खाने लायक है, वो हम लोग को कितना मिला है और जो फेंकने वाला है वो कितना मिला है। तो देखिए इतना लॉस से खरीदने में, जो छिलके के साथ खरीदो ना तो बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है। अगर ऐसा ही छिला हुआ जो खरीदता है ना, उनके लिए बहुत फ़ायदा होता है। तो देखिए हम लोगों ने कितना बड़ा बड़ा लेके आए थे, आप लोगों को तो पता है कितना बड़ा बड़ा लेके आए थे, मैंने आप सबको दिखाया भी था। तो अभी मैं जो मम्मी ने काट लिया है ना, उसके बाद आप सबको दिखाती हूँ कि ये कितना हो गया है लास्ट में जाकर, और हम लोगों ने जो इसका जो फेंकने वाला छिलका है वो कितना फेंका है। देखिए ये छिलका देखिए कितना ज़्यादा, ये वेस्ट है, और जो हम लोगों को खाने के लिए वो कितना है, मतलब ऐसे ही ये लॉस हो जाता है। जो ये छिला हुआ, जो ये मम्मी ने छिला है ना, ऐसे अगर खरीदो ना तो बहुत ही अच्छा है। तो अगली बार से जब हम खरीदेंगे तो ऐसे छिला हुआ ही खरीदेंगे, क्योंकि अगर ऐसा छिलके के साथ खरीदा तो देखिए किसका लॉस है हम लोग का ये। तो बस अभी यहाँ पे अचार डालने के लिए मम्मी एक पीस पीस में काट रहे पीसेस में। तो आप सबको मैंने दिखाया था कद्दूकस करके कैसे बनाते। तो अभी मैं आप सबको दिखाती हूँ काट के, लेकिन आज अचार नहीं डालेंगे गाइस क्योंकि आज धूप है ही नहीं। तो अगर आप सबने कभी बैम्बू सूट खरीद के लेके आए लेकिन बारिश हो रहा है तो अगर आप लोगों को ये ख़राब नहीं करना है तो कैसे स्टोर करके रख सकते हो और जब आप लोगों को धूप लगे और आप कब निकालोगे ये मैं आप सबको दिखाऊँगी। क्योंकि धूप लगने से तो आप लोग अगर आज धूप लगा होता तो ये काट के हम लोग सुखा लेते, लेकिन धूप तो लगा नहीं है और ये ख़राब हो जाएगा ऐसे ही रखने से। तो अभी ये कैसे स्टोर करके हम रखेंगे और बाद में जब धूप आएगा, निकलेगा, तब हम लोग कैसे अचार बनाएँगे वो मैं आप सबको आज दिखाने वाली हूँ। तो बस ये मम्मी ने थोड़ा सा पीसेस करके मम्मी चले गए हैं खाना बनाने के लिए, तो मैंने सारा ये पीस पीस करके काट लिया है। देखिए कितने छोटे छोटे पीसेस में काटे हैं, ऐसे ही आप लोग काट लीजिएगा। उसके बाद फिर इसको हम डब्बे में भर कर रखेंगे और डब्बे में कैसे भर के रखेंगे वो भी मैं बताऊँगी। लेकिन देखिए मम्मी तब तक खाना भी बना चुके थे। आज येलो राइस बन रहा है और आलू का चोखा बन रहा है, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए इसको डब्बे में भर लेते हैं और डब्बे में भरकर फिर हम लोगों को पानी डालना होता है। पानी डालने से क्या होता है ना गाइस, काला नहीं पड़ता। अगर काला पड़ जाएगा तो ख़राब हो जाएगा। पानी डाल के रखोगे तो कोई परेशानी नहीं होगी, खट्टा हो जाएगा। खट्टा होने से और अच्छा है, जब आप लोग धूप देगा ना तब इस पानी को फेंक कर फिर इसका अचार डाल सकते हो। तो इसलिए हम लोगों ने इसे स्टोर करके रख दिया है। उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए खाना रेडी हो चुका है और येलो राइस, आलू चोखा, उसके बाद एक साल पुराना जो बैम्बू सूट का अचार है वो इतना टेस्टी लगता है ना। और मम्मी के हाथों का जो आलू का चोखा है, सच्ची बोलूँ एक बार अगर आप लोग खाओगे ना तो कभी नहीं भूल पाओगे। पता नहीं क्या डालते, इतना टेस्टी, मतलब खट्टा भी खट्टा भी होता है और मिर्ची भी, उसके बाद फिर प्याज वगैरह डाल के मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और मम्मी को मैं बोली थी मैं एक दिन पानी पूरी बनाऊंगी, आप ये आलू का चोखा बना देना, मुझे बहुत खाने का मन कर रहा है। उसके बाद खाना खाने के बाद हम लोग सो गए थे, सोने के सो ही रहे थे, मतलब मैं तो सो ही रही थी, तो अचानक से छोटी मम्मी और उनकी नातिन और बहू आ गए थे। तो इनके साथ थोड़ी देर हम लोगों ने बातें की। और देखिए मेरी हालत जो सो के उठी हूँ, बालों की हालत देखिए, मैं आज का कॉम भी नहीं किया है क्योंकि मुझे इतनी आलस आ रही थी। उसके बाद फिर शाम में थोड़ा सा टहलने चली गई हूँ और ये है हमारा व्यू, आप सबको तो पता ही है बाहर का कितना अच्छा होता है। और शाम में तो टहलने का मन करता ही करता है क्योंकि दिन भर घर के अंदर बैठ बैठ कर बैठ बैठ कर पक चुकी होती हूँ।
गाइस अभी हम आए थे इवनिंग वॉक के लिए, चाची, मैं और मम्मी। और मम्मी यहाँ पे सब्जी ढूँढने लगी है क्योंकि ये रास्ते रास्ते में ना जो निगुड़ा होता है वो मतलब अच्छे से निकला हुआ है, तो मम्मी वहीं पे मतलब वही तोड़ रहे और आई है, थोड़ा सा सब्जी भी ढूंढ लेते और एक गोली में दो शिकार हो जाएगा। तो बस यहाँ पे हम वर्क भी कर रहे और सब्जी भी ढूंढ रहे है ना। तो
तो फिर मम्मी नीचे नहीं जा सकते ना, क्योंकि नीचे खाई जैसा है, इसीलिए तो मुझे ही भेज दिया। तो देखिए मैं कैसे तोड़ी और मुझे इतना डर लग रहा है क्योंकि स्नेक वगैरह होता है ना अभी इस टाइम में, शाम के टाइम में, क्योंकि दिन भर अगर धूप होता है, गर्मी होती है तो शाम के टाइम में थोड़ा सा स्नेक वगैरह निकलते हैं मतलब ऐसे ठंडी जगह पे तो इसलिए मुझे बहुत ज़्यादा डर भी लग रहा था, लेकिन मम्मी ने तोड़ने के लिए बोला है तो अभी तोड़ना तो पड़ेगा ही। और इतने अच्छे से निगुड़ा हुआ है ना मतलब क्या ही बताऊँ आप सबको। तो बस मैं यहाँ पे डर डर के, डर डर के आगे जाके तोड़ी और मम्मी को बोली अगर स्नेक ने, सांप ने अगर मुझे काट लेना तो देख लेना। <laughs> तो मम्मी मुझे डांट भी रही थी कि कैसे क्यों ऐसे बोल रही है बोल के मतलब डर लगता है ना, मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है। उसके बाद फिर ये देखिए निगुड़ा मिल गया यहाँ से।
सो गाइस इवनिंग वॉक भी हो गया और निगुड़ा भी मिल गया। ढूँढने जाए तो ज़्यादा दूर नहीं है सब्ज़ी ढूँढने के लिए, लेकिन बस ढूंढना पड़ता है। तो बस देखिए, मुझे मम्मी और भाई के लिए हो जाएगा और बस थोड़ा सा ही हम लोगों ने इधर उधर ढूंढा तो मिल गया। सो गाइस शाम हो चुका है, मम्मी ने कर लिया है पूजा और हमारा हो गया है टाइम चाय पीने का। और अभी खाना खाने में लेट है, बहुत ज़्यादा है मतलब अभी बस सात ही बज चुका है और भाई गया है रनिंग के लिए तो सोचा हम लोग चाय पीते हैं। और आज का जो भी ब्लॉग है, दिन का जो भी किया हमने, वो तो मैंने कर दिया है। सॉरी मम्मी का कप ले लिया था मैंने। तो जो भी था वो मैंने आप सबको दिखाया, मंदिर गए थे, मंदिर से आके फिर घर में थोड़ा सा काम है वो किया, उसके बाद थोड़ी देर सोए। और पता है आ, कल रात मैं दो बजे सोई थी मतलब कुछ इमरजेंसी पड़ गया था हॉस्पिटल गई थी बड़ी मम्मी को लेकर बड़ी मम्मी की तबीयत थोड़ा सा ठीक नहीं था ना रात में मतलब आ, उनका ना शुगर हाई हो गया था तो उसके लिए वो मतलब सेंसलेस हो गई थी फिर हम लोग को डॉक्टर के पास जाना पड़ा फिर कल बोलबम भी था इतना ज़्यादा भीड़ था कि हम 11 बजे हॉस्पिटल गए उसके बाद चेकअप वगैरह करके फिर सेलन भी दिया था इसीलिए थोड़ा सा लेट हो गया दो बज गया था घर आते आते फिर सोते सोते तो अभी घर आते ही सीधा नींद भी तो नहीं लगती। तो बस सुबह जल्दी उठ के और दिन में आज ऐसे सोई ना पता ही नहीं चला, मम्मी को भी पता नहीं चला, मैं भी <laughs> मुझे भी नहीं पता चला, भाई गया था मार्केट, कब आया, क्या क्या कुछ पता नहीं चला। तो बस शाम में थोड़ा सा इवनिंग कर लिया और अभी पीते हैं चाय। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा आप सबको कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए ना और दीजिएगा, और जो मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्रीवियस ब्लॉग भी चेकआउट कर लीजिएगा। उसके बाद फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ guys, bye guys, good night, take care, bye.